कई बार इंसान ऐसे हाथसों का शिकार हो जाता है जो सोच से परे हैं जिसकी तस्वीरे देख रूह काप जाए हलाकि कुछ ऐसे लोग होते हैं जो मौके की गंभीरता को समझते हैं और दूसरों को मुसीबत में देखकर फॉरन उनकी मदद के लिए दौड पड़ते हैं फिर चाहे खुद की जान जोखिम में ही क्यों न डालना पड़े ऐसे कई बहादूर लोगों के वीडियो आपने सोचल मीडिया प्लेटफॉर्म पर कई बार देखे होंगे फिलाल इससे जुड़ा एक ऐसा ही वीडियो इन दिनों लोगों की भी चर्चा में है जहां एक बच्चा फ्लास्टिक की शीट पर बालकनी में अटक गया और फिर उसे बचाने के लिए लोगों ने मिलकर रेस्क्यू ओपरेशन चलाया यह हैरान कर देने वाला मामला चिन्नई का बताया जा रहा है जहां एक बच्चा बालकनी में बुरी तरह से फस जाता है और फिर उसको बचाने के लिए लोग रेस्क्यू ओपरेशन चलाते हैं लेकिन इसी दोरान बगल के फ्लैट वाली महिला कुछ ऐसा करती है कि बच्चे की जान बच जाती है और वो अपने परिवार के पास एकदम सुरक्षित पहुँच जाता है जानकारी के मुताबिक ये घटना अवाडी के एक अपार्टमेंट की है जहाँ पर रहने वाले एक परिवार का बच्चा बालकनी में लगी प्लास्टिक शीट पर गिर गया था इसके बाद पूरी बिल्डिंग में अफरा तफरी का महल बन जाता है नीचे खड़े लोग बच्चे को बचाने के लिए बेट शीट फैला देते हैं ताकि बच्चा गिरे तो बेट शीट पर ही गिरे इस दोरान बच्चा दिरे दिरे प्लास्टिक शीट पर फिसल रहा था मगर कुछ लोग पहली मंजिल के खिड़की पर चड़ गए और दो मिनट के मशक्कत के बाद बच्चे को बचा लिया